बिलासपर जिला के तहट हरनोडा पंचायत के कसोल गाउं में सतलुच किनारे बने शम्शान घाट के जीर्णोंधार का जिम्मा कसोल विकास मंच ने उठाया है वहीं इसे सतलुच सागर मुक्षधाम का नाम दिया गया है कसोल विकास मंच के सहियोजक प्रकाश जन ठाकुर ने बताया कि NTPC प्रबंधन वो प्रशासन के अंदेखी के चलते कसोल विकास मंच इस कारे को जन सहयोग से कर रहा है कई बार यहां के स्थानिय लोगों को कोल बांध परियोजना के जलस्तर के बढ़ने वगटने से शमशान घाट में अंतिम संसकार करने में मुश्किले आती थी लोगों ने कई मर्तबा जला प्रशासन विस्थापित NTPC प्रबंधन के समक्ष भी सतलुच सागर मोक्ष्थाम के पुनर निर्मान की मांग को उठा चुके हैं लेकिन कोई सकरात्म कदम नहीं उठाया गया नहां सबों को जलाया जाता था उसमें स्थानिया लोगों को दिक्कत आ रही थी इस जील से क्योंकि इसका जो स्थर है वो कभी बरसात में नीचे चला जाता था और कभी ये उपर आ जाता है तो अगर जब ऐसी कोई घटना घटती थी तो जो जिस स्थान पे इस सेड को बनाया गया ये बाटर लेवल से काफी उपर था तो अब इसको जो छे सो ब्याडी का जो बाटर लेवल है उस स्थान पे लोगों ने अपना अनुदान अपना पैसा इकठा करके इसको बनाने का निर्णे लिया है और इसकी जिम्मबारी सोल विकास मंच को दी गई है जनता का स्थानिया जनता का स्योग मिल रहा है हम अनरोद करते हैं स्थानिया परसासन से भी हम इस मारे में मिले थे परसासन को भी पंचायत के माध्यम से अवगत कराया गया है कि इस समोक्षधाम का जो है कार्या करवाया जाए क्योंकि यहां काफी दिक्कत आती है जब डैम ओपर या नीचे होता रहता है और वैसे भी क्सोल के विकास के लिए जो क्सोल विकास मंच का गठन किया गया है क्योंकि एंटी पीसी द्वारा और सरकार द्वारा पंचायतों द्वारा क्सोल गाओं का जो महत्वा है उसको नजर अंदाज किया जा रहा है क्योंकि प्रेटन की दिरिष्टी से ये एक ऐसा बिलासपुर जिले का स्थान है जिससे यहाँ प्रेटकों को करसित कि दिवेह माचल टीवी के लिए बिलासपुर से अभिशेक सोनी के रिपोर्ट बिलासपुर जिला के तहट हरनोडा पंचायत के कसोल गाओं में सतलुच किनारे बने शम्शान घाट के जीरनोधार का जिम्मा कसोल विकास मंच ने उठाया है वहीं इसे सतलुच सागर मुक्षधाम का नाम दिया गया है कसोल विकास मंच के सहियोजक प्रकाश जन ठाकुर ने बताया कि एंटीपीसी प्रबंधन वो प्रशासन के अंदेखी के चलते कसोल विकास मंच इस कारे को जन सहयोग से कर रहा है कई बार यहां के स्थानिय लोगों को कोल बांध परियोजना के जलस्तर के बढ़ने वगटने से शमशान घाट में अंतिम संस्कार करने में मुश्किले आती थी लोगों ने कई मर्तबा जला प्रशासन विस्थापित अंटीपीसी प्रबंधन के समक्ष भी सतलुच सागर मोक्ष्थाम के पुनर निर्मान की मांग को उठा चुके हैं लेकिन कोई सकरात्म कदम नहीं उठाया गया यहां सबों को जिलाया जाता था उसमें स्थानिया लोगों को दिक्कत आ रही थी इस धील से क्योंकि इसका जो स्तर है वो कभी बरसात में नीचे चला जाता था और कभी यह उपर आ जाता है तो अगर जब ऐसी कोई घटना घटती थी तो जो जिस स्थान पे इस सेड को बनाया गया यह बाटर लेवल से काफी उपर था तो अब इसको जो छे सो ब्याडी का जो बाटर लेवल है उस स्थान पे लोगों ने अपना अनुदान अपना पैसा इगठा करके इसको बनाने का निर्णे लिया है और इसकी जिम्मबारी सोल विकास मंच को दी गई है जनता का स्थानिया जनता का सियोग मिल रहा है हम अन्रोद करते हैं स्थानिया परसासन से भी हम इस मारे में मिले थे परसासन को भी पंचायत के माध्यम से अवगत कराया गया है कि इस समोक्षधाम का जो है कारया करवाया जाए क्योंकि यहां काफी दिक्कत आती है जब डैम ओपर या नीचे होता रहता है और वैसे भी कसोल के विकास के लिए जो कसोल विकास मंच का गठन किया गया है क्योंकि एंटी पीसी द्वारा और सरकार द्वारा पंचायतों द्वारा कसोल गाओं का जो महत्वा है उसको नजर अंदाज किया जा रहा है क्योंकि प्रेटन की दिरिष्टी से यह एक ऐसा बिलासपुर जिले का स्थान है जिससे यहाँ प्रेटकों को करसित कि दिवेह माचल टीवी के लिए बिलासपुर से अभिशेक सोनी के रिपोर्ट